हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि जो आपकी स्ट्रेटेजी है वो किस तरीके की रहनी चाहिए BSc nursing के एग्जाम के लिए। अगर आपको BSc nursing का एग्जाम जो है वो क्वालिफाई करना है और अच्छे मेडिकल कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है BSc nursing के लिए, तो आपको किस तरीके से Physics, chemistry और biology पढ़नी है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको अच्छे से कवर करने हैं। साथ ही साथ मतलब ये जो मैंने टॉपिक्स ढूंढे हैं या जो मैंने आपके लिए मैं ये लेकर आया हूँ वो मैं प्रीवियस ईयर के एनालिसिस के बेसिस पर लेकर आया हूँ, ठीक है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखना। और आप सोच रहे होंगे कि nursing aptitude और इंग्लिश का क्या होगा, तो वो जो है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ओके। तो PCB जो है उसको देखते हैं। तो जैसे कि पता है PCB यानी कि टोटल आपके 60 क्वेश्चन हो गए, 20 फ्रॉम ईच, ठीक है, 20 फिजिक्स के, 20 केमिस्ट्री, 20 बायोलॉजी। तो पहले बा-, बात करते हैं बायोलॉजी की कि बायोलॉजी में किस तरीके से आपको पढ़ना है। जैसे कि बायोलॉजी में आपके दो पोर्शन है, जूलॉजी और बॉटनी। तो मेनली आपको जूलॉजी पे ही फोकस रखना है, ओके। और एनसीईआरटी ही पढ़नी है, एनसीईआरटी से बाहर कहीं नहीं जाना है बायोलॉजी के लिए, ठीक है। मैं बार-बार ये बोल रहा हूँ कि एनसीईआरटी से बाहर नहीं जाना है, यानी कि नहीं जाना है, ओके, क्योंकि एनसीईआरटी ही बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो नीट का एग्जाम हो या फिर आपका BSc nursing का हो। तो एनसीईआरटी ही पढ़नी है और कोई भी बुक नहीं पढ़नी है। अरिहंत की या फिर किसी और भी पब्लिकेशन की बुक आप ना परचेज करें BSc nursing के लिए, ठीक है। आपको क्या करना है, जो भी मैं आपको यहाँ पर अभी टॉपिक्स बताऊंगा उसके क्या करना है, आपको रिवीजन नोट्स बनाने हैं। यानी कि जैसे आपने एक चैप्टर पढ़ लिया एनसीईआरटी से, फिर उसमें जो जो आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लगते हैं वो आप अपनी एक कॉपी में नोट करते जाएंगे, ताकि एग्जाम से जो है 10 दिन पहले आप अपना रिवीजन प्रॉपर कर सकें, ठीक है। और सबसे मेन जो बात है यहाँ पर वो है मल्टीपल रिवीजन, यानी कि जितना ज़्यादा आप रिवीजन करोगे उतना ज़्यादा बेटर होगा आपको एग्जाम क्लियर करने में, ठीक है। तो अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं, सेल, सेल डिवीजन, ये जो, अ, टॉपिक्स हैं, ये चैप्टर्स के नाम हैं, यही आपको एनसीईआरटी से प्रायोरिटी, अ, मतलब प्रायोरिटी के हिसाब से पहले करने हैं। मतलब इन चैप्टर्स को पहले करना है, जो अगर बच जाएंगे आपके पास टाइम बचता है तब आप दूसरे चैप्टर्स पे जाएं, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से आप 20 में से 15 क्वेश्चंस मान सकते हैं कि आएंगे ही आएंगे। 5 क्वेश्चंस जो हैं वो और चैप्टर से हो सकते हैं, ठीक है। तो आपके चैप्टर्स क्या हैं, cell, cell division, biomolecules, human physiology. Human physiology अच्छे से पढ़नी है आपको, पूरी कंप्लीट पढ़नी है, ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है आप BSc nursing में एडमिशन लेने जा रहे हैं तो आपका वहां पर ह्यूमन फिजियोलॉजी का जो फर्स्ट ईयर में वहां पर आपको बुक भी मिलती है, यानी कि एनाटॉमी की या फिर आपको जो है फिजियोलॉजी की बुक भी मिलती है। तो ये जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है, यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। साथ ही आपका हो गया रिप्रोडक्शन फुल यूनिट, जेनेटिक्स अच्छे से पढ़नी है, पूरी पढ़नी है, ओके। आप इवोल्यूशन को स्किप कर सकते हैं जो उसमें चैप्टर है, लेकिन इनहेरिटेंस और जो आपका, हम्म, क्या बोलते हैं जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी है वो अच्छे से पढ़ना है आपको। और ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस वाला चैप्टर हो गया, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर हो गया और बायोटेक वाला चैप्टर हो गया, ठीक है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। अब जो बच जाते हैं टॉपिक्स उनको आप सबसे लास्ट में करना जब आपका पूरा सिलेबस फिनिश हो जाएगा। ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इसमें से एक भी नहीं छोड़ना है। यहाँ से आपके पन-, बी-, अ, 20 में से 15 क्वेश्चंस तो बनेंगे ही बनेंगे, ओके। अब बात करते हैं फिजिक्स की।
तो फिजिक्स में देखो थॉरो स्टडी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये नहीं है कि आप भाई घंटों घंटों एक ही चैप्टर में लगे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको क्या करना है, आपने इलेवन ट्वेल्थ अपनी पढ़ी रखी है, बस आपको चैप्टर का ओवरव्यू लेना है। चैप्टर का ओवरव्यू लेने के बाद आपको हर चैप्टर के शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। यहाँ पर कोई भी ऐसे चैप्टर नहीं है जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बता पाऊँ, क्योंकि फिजिक्स में जो है वो क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकते हैं और बहुत ही ईजी क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। कोई डरने की बात नहीं है फिजिक्स में। आपको बस हर चैप्टर का ओवरव्यू लेने की, चैप्टर में है क्या, क्या क्या कॉन्सेप्ट है, वो अच्छे से समझने हैं आपको, ठीक है। और शॉर्ट नोट्स बनाने, जैसे कि मैंने बायो में भी बताया, और हर फॉर्मूला जो है आपके जो भी एनसीईआरटी में जिस जो भी आपका चैप्टर है फिजिक्स का, उसमें जितने भी टॉपिक्स हैं और जो भी उसमें फॉर्मूले हैं, वो फॉर्मूले जो है आपको अच्छे से नोट करने और याद करने हैं। फिजिक्स में आपके बेसिकली जो है डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस ही आते हैं। आगे बात समझ में। और यूनिट्स एंड मेजरमेंट वाला चैप्टर वो अच्छे से करना है, क्योंकि वो आपके हर चैप्टर में काम आएगा, यूज होगा, तो उससे क्वेश्चंस भी काफी आते हैं। ओके, तो ये याद रखना कि फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं तो फॉर्मूला आपको सारे पता होने चाहिए और कंसेप्ट का जो है आप ओवरव्यू ले सकते हैं, ज़्यादा डीप में घुसने की जरूरत नहीं है फिजिक्स में बिल्कुल भी, ठीक है। क्योंकि आपकी जैसे बायो वाले स्टूडेंट्स हैं तो मोस्टली सबकी यही प्रॉब्लम होती है कि फिजिक्स उनकी ज़्यादा अच्छे से नहीं हो पाती है। तो फिजिक्स में बस आपको इतना ही करना है, चैप्टर का ओवरव्यू लीजिए, कॉन्सेप्ट को देखिए, जो जो टॉपिक्स हैं उसमें, और जितने भी फॉर्मूले हैं सारे फॉर्मूले का आपको याद करना है और अप्लाई करना आना चाहिए क्वेश्चंस में। ओके, बात करें अगले केमिस्ट्री की, तो केमिस्ट्री में आपको इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पे ज़्यादा फोकस करना है और फिजिकल केमिस्ट्री पे बहुत कम फोकस करना है। यानी कि इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक जो आपको पहले पढ़नी है और फिजिकल बिल्कुल लास्ट में पढ़नी है, ठीक है। लास्ट में जब आपके पास टाइम बचा हो तब, वरना छोड़ देना उसको, कोई बात नहीं, ठीक है। क्योंकि फिजिकल से क्या है, आपके न्यूमेरिकल्स ही आने हैं और उसमें आपको वैसे ही प्रॉब्लम होती है, तो ज़्यादा उसमें घुसने की ज़रूरत नहीं है। इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक अच्छे से कर लो, आराम से हो जाएगा, ठीक है। और मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ऑर्गेनिक में नेम रिएक्शंस कोई भी छोड़ना मत, अच्छे से याद करना और उनके रिएजेंट्स जो भी हैं, ठीक है, ने, नेम नेम रिएक्शन जो है सारी याद करनी है और उनके जो भी रिएजेंट्स हैं, ठीक है। तो इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक अच्छे से कर लेना। ओके, अब इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है केमिस्ट्री के वो ये हैं। जैसे पहला चैप्टर होगा बेसिक कंसेप्ट ऑफ केमिस्ट्री, ये बहुत काम आता है आपका, ठीक है। इससे क्वेश्चंस भी आते हैं, इससे न्यूमेरिकल आते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ एटम हो गया, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स हो गया, केमिकल बॉन्डिंग हो गया, रेडॉक्स रिएक्शन हो गया, हाइड्रोजन और एसपीडीएफ ब्लॉक तो आप रट लो जितना रट सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ से आपका डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, याद होगा तो आप आसानी से कर लोगे, आपका एक क्वेश्चन का एक नंबर पक्का हो जाएगा। एनवायरमेंटल केमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, छोड़ना मत बिल्कुल भी। आईयूपीएसी नेमिंग अच्छे से आनी चाहिए, नेम रिएक्शन जैसे कि मैंने बताई दिया सारी याद करना, एक भी मत छोड़ना। साथ ही साथ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का चैप्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी आयु, यहाँ से भी जो आपकी आईयूपीएसी नेमिंग है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की वो भी पूछी जाती है, ठीक है। और पॉलीमर हो गया, और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ और बायोमोलिक्यूल्स, तो ये थे केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट चैप्टर। अब जो भी चैप्टर बचे हैं, मुझे लगता नहीं इतना टाइम आपके पास बच भी पाएगा, तो जो चैप्टर बचे हैं और आपको लगता है कि मैं और कर सकता हूँ, तभी उन चैप्टर्स पे जाना, पहले इन सारे टॉपिक्स को कंप्लीट करना। और शॉर्ट नोट्स जो है तीन कॉपी बना लो, Physics chemistry biology, उनमें अपने चैप्टर वाइज जो है शॉर्ट नोट्स बनाते जाओ, ताकि 10 दिन पहले से जो है आप अपना रिवीजन चालू कर दो, और जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे उतना ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने Physics chemistry biology की बात करी है।
अब जो बचा इंग्लिश और nursing aptitude, उसकी बात जो है हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तो उस वीडियो को भी जरूर देखना। और मैं nursing aptitude के जो है आपको टॉपिक्स भी बताऊंगा, क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, और नोट्स भी जरूर दूंगा। ओके, तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो please hit the like button, और कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो जब मैं अपलोड करूँ तो आपका नोटिफिकेशन जो है आपसे मिस ना हो। Okay, so thank you and have a nice day.